Hey all right and welcome to all in today is the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और पर्टिकुलर न्यूज़ को बताते हैं कैसे ये न्यूज़ प्रीलिम्स में पूछी जाएगी, कैसे ये न्यूज़ मेंस में क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है और कैसे इंटरव्यू के पॉइंट कैसे एक्सट्रैक्ट करने हैं, पैनलिस्ट को कैसे इंटरव्यू में आंसर करना है एक पर्टिकुलर न्यूज़ से। नाउ सबसे पहले ओवरऑल सेक्शन देख लेते हैं, पूरा न्यूज़ एनालिसिस, पूरी हेडलाइंस दो मिनट में एक्सप्लेन कर देते हैं। सबसे पहले तालिबान का इश्यू है। तालिबान ने बहुत सारे इंडियंस को भी रोका इंडिया आने के लिए, तो ये डिस्कस करेंगे। नाटो अभी फोर्सेस अपनी डिप्लॉय कर रही है। ये फॉरेन ट्रिब्यूनल्स हो, होते क्या हैं, आसाम अपना डिटेंशन कैंप 45 दिन में उनको बनाना है। डिटेंशन कैंप में वो रहेंगे जो इलीगल इमिग्रेंट हैं, जो फॉरेनर्स हैं। इलीगल फॉरेनर्स कौन होंगे अभी हम डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर न्यूज़ से। आईएमडी के कलर कोडिंग, जितने भी कलर कोड हैं, येलो, ऑरेंज, रेड, इन सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे UPSC प्रीलिम्स के बेसिस पे। केरला में ओनम सेलिब्रेशन को कम किया गया, बोला गया कि कोविड नाइन्टीन हो रहा है तो हम इसको उतने लोगों को दूर ही रखेंगे। अलग अलग इन्वेंशन होते रहते हैं। अब ह्यूमन स्वेट, जो पसीना होता है, उससे बैटरी बनाने की बात की जा रही है। पेगासस के बारे में डिस्कस करेंगे, हमेशा ये आते रहता है। तालिबान के जो को फाउंडर हैं, को फाउंडर है वो सरकार बनाने की बात अभी कर रहा है, right. Sri Lanka elephant to get biometric ID card, यहाँ पर क्या होता है, ये क्यों किया जा रहा है ऐसा, ये भी डिस्कस करेंगे। हालांकि UPSC प्रीलिम्स और मेंस से रिलेटेड नहीं है, जनरल क्वेश्चन है कि एलिफेंट में इतनी क्रुएलिटी होती है तो आ, सरकार ने एक कानून लेके आई है श्रीलंकन सरकार। ओके, उसके बाद आज है संडे तो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पब्लिश नहीं होते, but important science and tech के आर्टिकल पब्लिश होते हैं। हर्ड इम्यूनिटी क्या होती है इसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा, राइट। और न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर रिएक्शन, पूरी प्रोसेस साइंस एंड टेक के लिए हम डिस्कस करेंगे। अगर आप सोशल मीडिया से कट भी हैं तो टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication बिना स्पेस दिए, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। यहाँ पर डेली के बेसिस पे क्या होता है कि UPSC मेंस क्वेश्चन हम सेंड करते हैं और उसी से रिलेटेड जो UPSC पेड यूज़र हमारे आंसर राइटिंग करते हैं वो भी मैं आपसे शेयर कर देता हूँ, राइट। तो आप यहाँ पर से फ्री में आंसर राइटिंग कैसे करनी है वो समझ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं pr publication के साथ अपनी UPSC की तैयारी करना तो बहुत सारे अफोर्डेबल प्राइसेस में पिछले एक साल में 2000 से ज़्यादा पेड यूज़र हमसे जुड़े हुए हैं और डेली के बेनिफिट ले रहे हैं। Date wise current notes, daily answer writing, six to twelfth notes, ये सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में पूरे एक साल तक। वहीं अगर आपको तीनों प्लान एक साथ लेने हैं तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप अवेल कर सकते हैं, जिसमें yearly plan, NCERT test series plan, UPSC CSAT का वीडियो कोर्स भी मिलेगा। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। 80 इंडियंस इवैक्यूएटेड, 80 लोगों को तो वहाँ से निकाला जा चुका है काबुल से, बट 150 लोगों ने अपनी फ़्लाइट मिस कर दी क्योंकि तालिबान ऐसे बकैती करते हुए आ गए, ऐसे बंदूक उठा के आएंगे तो सिंपल सी बात है कहाँ जाने देंगे, राइट। पर यहाँ पर बात ये आती है कि सैटरडे को US led NATO forces guarding the airport in Kabul. अब नाटो ने अपने गार्ड लगा दिए, अपने ट्रूप्स लगा दिए और बोला कि चलो चेक पॉइंट्स में जो काबुल है उनको थोड़ा तो कंट्रोल किया जा सकता है। और इवैक्यूएशन, इवन नाटो ने पहले भी अर्ज किया था, अभी नाटो के बारे में डिस्कस करेंगे, नाटो ने पहले भी तालिबान से बोला है कि आप चलो ठीक है चलाओ सरकार, हम उस पर कुछ नहीं करेंगे, बट जो सिविलियंस जाना चाहते हैं काबुल से उनको भेज दो आप, ठीक है। और इवन काबुल के एयरपोर्ट में जो नाटो के ट्रूप्स हैं उनको रखा गया है ताकि सेफ इवैक्यूएशन करवाया जा सके। तो यहाँ पर से पूरे आर्टिकल में हमारा एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, नाटो। बाकी तालिबान इंडिया का इंटरेस्ट क्या है वो ऑलरेडी हम बहुत सारी न्यूज़ में डिस्कस कर चुके हैं, बट अभी यहाँ से हम डिस्कस करेंगे नाटो के बारे में। नाउ 22 अगस्त डेली नोट्स हैं, सबसे पहले नाटो डिस्कस कर लेते हैं। UPSC जनरल स्टडीज़ पेपर 2 में ये पूछा जाएगा, इसे नॉर्थ अटलांटिक अलायंस कहते हैं, एक ये मिलिट्री अलायंस है। तीस नॉर्थ अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज़ के बीच में है। 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को साइन हुआ था, 30 मेंबर स्टेट्स हैं, राइट। ओरिजिनली बारह मेंबर थे, अब 30 मेंबर तक हो चुके हैं। 2020 में नया जो मेंबर है नॉर्थ मैसेडोनिया इससे जुड़ा। और नाटो में जो 30 मेंबर है ना, अगर एक भी मेंबर पे अटैक हुआ नाटो के, तो बाकी के 29 मेंबर कंट्री ये सोचूं कि तो हम पे अटैक हुआ है और उसके रिस्पॉन्स में वो अटैक करेंगी। तो ये एक सीधा सीधा मिलिट्री अलायंस है, ये चीज़ याद रखना, ये एक मिलिट्री अलायंस है, ओके। नाटो का हेडक्वार्टर है बेल्जियम ब्रुसेल्स में, और इससे ज़्यादा नाटो से कुछ भी नहीं पूछा जा सकता है, ओके। ये देखो जो मैं बात कर रहा था, NATO constitute a system of collective defence, collective defence है whereby independent member state agree to mutual defence in response to attack by any external party. कोई भी एक्सटर्नल पार्टी अटैक करेगी तो तीसों के तीस कंट्री सोचेंगे कि हम पे ही अटैक हुआ है ये, राइट। नाउ यहाँ पर बात करते हैं, गुवाहाटी हाई कोर्ट ने अभी आसाम सरकार को 45 दिन दिए हैं, बोला कि आप डिटेंशन जो सेंटर हैं जो फॉरेनर्स के लिए डिक्लेयर किए गए हैं उसको 45 दिन में ख़त्म करो उनका काम, ठीक है। अब डिटेंशन सेंटर में इलीगल इमिग्रेंट्स को रखा जाता है। अब ये बात हुई क्यों या डिटेंशन सेंटर बनाए क्यों जा रहे हैं? नाउ ये पर्टिकुलर न्यूज़ UPSC प्रीलिम्स और मेंस दोनों में पूछी जाएगी। फॉरेन ट्रिब्यूनल्स इन आसाम होता क्या है? देखिए, एक ट्रिब्यूनल आ quasi judicial body to determine if a person staying illegally is a foreigner और नॉट. ठीक है, कोई पर्सन यहाँ रह रहा है, जनरली आसाम की मैं बात कर रहा हूँ, तो ट्रिब्यूनल बनाए गए हैं, ट्रिब्यूनल में भी जजेस होते हैं। ये क्वाजी जुडिशियल बॉडीज़ है, मतलब आ, कुछ डिसीजन अपने आप में सुनाते हैं। कोर्ट कोर्ट तो पूरी जुडिशियल बॉडीज़ होती हैं, पर ट्रिब्यूनल क्या होते हैं, क्वाजी जुडिशियल बॉडीज़ होती है। ऐसा कोई भी पर्सन जिसका नाम एनआरसी में नहीं है, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन में नहीं है, ठीक है, foreign can represent in front of appellate authority, foreign tribunals के सामने वो जाएगा। अब क्या होगा, ये फॉरेन एक्ट 1946 के बेसिस पे और फॉरेन ट्रिब्यूनल ऑर्डर 1964 के बेसिस पे फॉरेन ट्रिब्यूनल जो बनाई गई है वो एम्पावर है कि उस पर्सन को फॉरेनर डिक्लेयर कर सकती है। अब फॉरेनर डिक्लेयर कर दिया तो फिर वो जो 45 दिन में डिटेंशन कैंप बनाए जा रहे हैं ना, तो उसी पे उसको डाला जाएगा। ओके, फॉरेन ट्रिब्यूनल के मेंबर जान लो कौन कौन है। फॉरेनर ट्रिब्यूनल के मेंबर फॉरेन ट्रिब्यूनल एक्ट 1941 के अंदर और ट्रिब्यूनल ऑर्डर 1984 के बेसिस पे जो है अपॉइंट होते हैं। ए मेंबर कौन कौन से हो सकते हैं, वही होते हैं यार जो जजेस होते हैं वही रहते हैं। Retired judicial officer of Assam, retired civil servant not below the rank of secretary, additional secretary, ये इतने बड़े बड़े जो ऑफिसर्स होते हैं वो ट्रिब्यूनल के अंदर होते हैं। तो मेंबर को ऑफिशियल लैंग्वेज जो आसाम है, आसामीज, बंगली, बोडो, इंग्लिश की जानकारी होनी चाहिए। और ये वही लोग हैं, मतलब ये ट्रिब्यूनल किसको फॉरेनर घोषित करेगी, मतलब person appearing before foreign tribunal need to produce identity documentation, they were born in India and descendant from person who entered India before March 24 1971। 1971 वो वर्ष है जब बांग्लादेश अलग हो चुका था। बांग्लादेश अलग हो गया, पाकिस्तान का जो ईस्ट पाकिस्तान था बांग्लादेश अलग हो गया, तो उसके पहले ही आ, हमारे जो मेंबर्स हैं उनको प्रूफ करना पड़ेगा कि हम 24 मार्च 1971 से पहले आए थे, उसके बाद नहीं आए, क्योंकि उसके बाद तो इलीगली माना जाएगा। फिर बांग्लादेश के लोग बहुत ज़्यादा इन्फ्लेट्रेट करने लगे। तो ये पूरा आर्टिकल है और डिटेंशन कैंप इन्हीं फॉरेनर्स के लिए बनाए जा रहे हैं जो 24 मार्च 1971 के बाद आएंगे, उनको डिटेंशन कैंप भेजा जाएगा, फिर एट the end उनको बांग्लादेश ही भेज दिया जाएगा। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है torrential rain break 14 year record, national capital received 138 point mm of rainfall over 24 hour. 24 घंटे में 138.8 mm की रेनफॉल देखने को मिली, right, highest for a single day since 2007 से ये देखने को मिली। और आईएमडी ने इश्यू किया येलो अलर्ट। अब ये अलर्ट क्या होते हैं, वाटर लॉगिंग कंप्लेंट्स हर जगह से दिल्ली में रिसीव हो रही है। पीडब्ल्यूडी अपने काम पर और ज़्यादा स्ट्रिक्ट उसका काम हो चुका है। Colour coded warning by IMD. Recently Indian meteorological department ने येलो वेदर वार्निंग जो है जारी की है इस हिमाचल प्रदेश के लिए, और हाल ही में आईएमडी ने जारी की येलो वेदर वार्निंग नई न्यू दिल्ली के लिए। Yellow weather warning indicate severely bad weather several days के लिए। की पॉइंट्स हैं कलर कोडेड वेदर वार्निंग हम डिस्कस कर लेते हैं। वार्निंग चार टाइप की इश्यू होती है। सबसे पहले ग्रीन, ऑल इज वेल, कोई एडवाइजरी इश्यू नहीं होगी। ऑरेंज और amber, be prepared, orange alert extremely bad weather होगा बट पोटेंशियल डिसरप्शन कर सकता है, रोड रेल इसको कम कर सकता है। रेड टेक एक्शन, ठीक है, रेड में क्या होगा, एक्शन लेना पड़ेगा। येलो में क्या होगा, be aware, yellow indicate severely bad weather but इतना ज़्यादा वर्स्ट नहीं होगा। ऑरेंज और एम्बर में हो सकता है रोड वगैरह डिसरप्ट हो सकती हैं। रेड में एक्शन लेने की ज़रूरत है, अब भागने की ज़रूरत है, ये रेड होता है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल है Kerala scales down Onam celebration. अब देखिए ओनम जो है सेलिब्रेट किया जाता है, उत्तराखंड में भी बहुत सारे ऐसे सेलिब्रेशन हुए थे, बट कोविड नाइन्टीन की वजह से जो बड़े-बड़े सेलिब्रेशन है उसको रोक दिया गया। तो ओनम फेस्टिवल में सबसे यूनिक चीज़ यहाँ पर क्या होती थी यार, मास लंच होता था, मतलब पचास हज़ार से ज़्यादा लोगों को एक साथ खाना खिलाया जाता था। फीस्ट जिसे ओना सद्या बोला जाता था। क्या बोला जाता है? ओना सदया। क्या? ओना सदया। Where was the mass lunch in which about fifty thousand people usually participate और एक साथ खाना खाते थे। बट यहाँ पर अभी इसको रोक दिया गया, बोला गया है कि कोविड नाइन्टीन के इस पर्टिकुलर सिचुएशन में हम ओनम सेलिब्रेशन नहीं करेंगे अपने लोगों की, ये ऐसा गॉड भी चाहता है। तो इस तरह से उन्होंने बोला और मैं कहूँगा एक पॉजिटिव मूव है केरला सरकार की तरफ से। और केरला सरकार इस पर्टिकुलर उसमें, क्योंकि देखिए अगर वहाँ के लोग सिटीजन ही अवेयर हुए तो ये चीज़ें बहुत इजी हो जाती हैं। अगर जिस राज्य के सिटीजन अवेयर नहीं होते हैं तो सरकार भी कुछ नहीं कर पाती फिर। तो मैं कहूँगा ये बेस्ट एग्जांपल है केरला का ओनम को थोड़ा सा उस जिस तरह से सेलिब्रेशन किया जाता था वो सेलिब्रेशन नहीं होगा, सिर्फ अपनी मन की श्रद्धा के लिए सेलिब्रेट करेंगे लोग इंडिविजुअली। वही है ये फिर ये battery powered by human sweat, काम का हमारा नहीं है बट देखो किस तरह से टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हो रहा है। पर्टिकुलर पसीने से भी बैटरी पावर्ड एक मशीन चलाई जा रही है, राइट। ओरिजिन इन साइंटिस्ट का इंडियन ही है, ठीक है, मैं अगर आपको बता दूं तो ओरिजिन इन साइंटिस्ट का इंडियन ही है, उन्हीं लोगों ने बनाया है, तभी ये, ये पूछा है। Opposition divided over focus on Pegasus. Jharkhand CM Hemant Soren ने बोला कि एक्सप्लेनिंग इशू टू वोटर्स, कि वोटर्स को बताओ ये पेगासस क्या है, सरकार अभी क्यों हैक कर रही है हमारे मोबाइल फ़ोन्स को। अपोजिशन अब जो है कोई बोल रहा है पेगासस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा, पेगासस पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। तो इसके चलते हुए हम, हालांकि इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, पर पेगासस को डिस्कस कर लेते हैं। पेगासस क्या है? पेगासस यानी कि एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर और स्पाईवेयर है। ये डिज़ाइन किया गया था डिवाइस को एक्सेस करने के लिए, हैक करने के लिए। ये इजराइल सरकार ने बनाया, इजराइल देश ने बनाया, उसकी एक कंपनी है एनएसओ ग्रुप 2010 में।
एनएसओ ग्रुप ने जो ये स्पाईवेयर बनाया है, इस पर्टिकुलर इसको जीरो क्लिक अटैक भी बोला जाता है, यानी कि जिसका फ़ोन हैक होना है उसको कोई क्लिक नहीं करना पड़ेगा, खुद में खुद ऑटोमेटिक उसका फ़ोन हैक हो जाएगा। उसके माइक्रोफोन को ऑपरेट किया जा सकता है, उसके कैमरा को ऑपरेट किया जा सकता है। ऐसा क्यों? व्हाट्सएप व्हाट्सएप ने 2019 में एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें बोला कि आपके फ़ोन में सिर्फ व्हाट्सएप मिस्ड कॉल या व्हाट्सएप वीडियो कॉल ही आएगी, फिर भी आपका फ़ोन हैक हो जाएगा। क्या अब ये जो एनएसओ ग्रुप है वो अलग-अलग सरकारों से अपने एग्रीमेंट रखती है और अभी वो 40 देशों में अलग-अलग 60 ही लोगों को, 60 ही अपने क्लाइंट को पेगासस दे चुकी है। हालांकि आइडेंटिटी रिवील नहीं किया जाता। इवन हमारे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने भी बोला है कि हमने ना ही ख़रीदा है ना ही बेचा है, मतलब डिनाई किया है पूरे लेने के ख़रीदने के। क्या इससे पहले ऐसा कुछ पेगासस जैसा हुआ है हैकिंग जो सरकारी जर्नलिस्ट में हुआ है, सरकारी ऑफिसर्स में हुआ है? यस, हिमाचल प्रदेश में 2012 में वहाँ की सरकार आती है अचानक और वहाँ के जो हाईएस्ट ऑफिसर होते हैं, डीएसपी रैंक, डीएम के रैंक, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के रैंक, उनके फ़ोन को हैक किया जाता है ताकि ट्रांसपेरेंसी बनी रहे, अकाउंटेबिलिटी बनी रहे इस बेसिस पर। तो भारत ने अभी कुछ स्टेप्स लिए हैं क्या? यस, साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव लिया है, 2018 में लॉन्च हुआ था। National cyber security coordination centre 2017 में लॉन्च हुआ था। साइबर स्वच्छता केंद्र, Indian cyber crime coordination, CERT In computer emergency response team और कानून भी IT act 2000, personal data protection bill 2019 और बुदापेस्ट कन्वेंशन साइबर क्राइम पे, ये इंडिया इसका सिग्नेटरी नहीं है, ये चीज़ याद रखना। और पेगासस के बेसिस पे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, जैसे 29 जुलाई का हमने ऑलरेडी क्वेश्चन किया है कि व्हाट आर स्पाईवेयर्स, प्रॉब्लम्स क्या हुई पेगासस से और कैसे इसको टैकल कर सकते हैं, राइट। नाउ वर्ल्ड पेज की news, Taliban co founder in Kabul for talks to form government. जो एक्स प्रेसिडेंट हुआ करते थे मिस्टर हामिद, उनसे भी ये मिले। और देखिए तालिबान को founder Mullah Abdul Ghani arriving in Kandahar in his file photo. तो यहाँ पर अभी सरकार बनाने की ये बात कर रहे हैं। और जहाँ पर भी यार डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश नहीं होगी, क्या वो जो सरकार है वो काम नहीं कर पाएगी? नहीं, ऐसा भी नहीं है। आप सबको पता होना चाहिए गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ क्या है वो। देखो पूरा आप नेगेटिव नहीं बोल सकते क्योंकि देखिए गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक अलायंस है छः देशों का, जिसमें Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia और यूएई आता है। बट मैं सिर्फ पूरा जीसीसी के बारे में एक्सप्लेन नहीं करूंगा कब बनी थी, बट मैं यहाँ सिर्फ उसमें जीसीसी में जो छः देश हैं उनके बारे में बताता हूँ आपको। देखिए all current member state are monarchy, सभी मोनार्कीज हैं। मोनार्की मतलब राजा का बेटा राजा बनेगा, इस तरह से वो चलाएंगे। तीन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है, मतलब एक में तीन में संविधान भी हैं, बट दो एब्सोल्यूट मोनार्की हैं जहां पर राजा का ही रूल का चलेगा। तो सेम वही तो है, फिर काबुल में भी ये अब्दुल्ला का रूल चलेगा को फाउंडर का। तो दो एब्सोल्यूट मोनार्की, सऊदी अरेबिया भी ऐसे चलता है और ओमान भी ऐसे ही चलता है।
और एक तो फेडरल मोनार्की है यूएई। हम फेडरल मोनार्की जहां राज्यों को भी पावर दी जाती है उसको डिस्कस नहीं करेंगे, हम दो एब्सोल्यूट मोनार्कीज की बात करेंगे जैसे सऊदी अरेबिया और ओमान। इस तरह से काबुल में तालिबान चला सकते हैं इसको, ठीक है। नाउ श्रीलंका में एनिमल प्रोटेक्शन लॉ लाया गया और बहुत सारे लोग अभी जो राइडर हुआ करते थे, एलिफेंट को राइड करते थे, तो वो अपनी जॉब में ड्रिंक नहीं करेंगे क्योंकि ड्रिंक ड्रिंक वो करते हैं तो क्रुएलिटी ज़्यादा होती है। वैसे ही बहुत सारे rich Sri Lankans Buddhist monk elephant को अपना पेट बनाते हैं और शो ऑफ, हालांकि शो ऑफ के लिए वो रखते हैं बट उनके साथ इल ट्रीटमेंट किया जाता है, तो इसलिए यहाँ पर बायोमेट्रिक्स आईडी कार्ड एलिफेंट्स के लिए शुरू किया है। यानी कि एक तरह से आप ये कह सकते हो एनिमल प्रोटेक्शन लॉ लाया गया श्रीलंका में, राइट। अब कुछ वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ वही है, anti Taliban forces take three district, avoid Kabul air force, right. अब एक और चीज़ है कि कि तालिबान के अगेंस्ट भी कुछ लोग काम कर रहे हैं, जैसे अफगानिस्तान की सरकार और कुछ मिलिटिया ग्रुप मिलके एंटी तालिबान फोर्सेस के की तरह काम कर रही है। उन्होंने तीन डिस्ट्रिक्ट को, ये है बगलान प्रोविंस में ये काम कर रहे हैं और ये नॉर्थ अफगानिस्तान के नॉर्थ में ये प्रोविंस आता है। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो सरकारी फोर्सेस थी ऑलरेडी, कुछ तो यार ऐसा नहीं होगा कि पूरा तालिबान के कब्जे में आ जाएगा, जो सरकारी फोर्सेज हैं, सरकारी के सरकारी ऑफिसर्स हैं, सरकारी ट्रूप्स थे अभी तक और कुछ मिलिटिया, ये मिलके अभी एंटी तालिबान मतलब तालिबान के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, जो कि मैं कहूँगा एक अच्छी बात भी है कि प्रोटेस्ट लगातार जारी है। आज है संडे तो साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स, तो यहाँ पर हर्ड इम्यूनिटी से रिलेटेड है, पूरा आर्टिकल को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हर्ड इम्यूनिटी होती क्या है वो मैं डिस्कस करता हूँ। देखिए बहुत सिंपल है हर्ड इम्यूनिटी। मैं कहूँगा अगर आधे से ज़्यादा जनता इम्यून हो, मतलब मैं कहूँगा एक लाख किसी जगह की पॉपुलेशन है, उसमें से पचास हज़ार लोग ऐसे हैं उनको बचपन में ही टीके लगे हैं, उनको कोई बीमारी नहीं होगी, सिंपल सी बात है, तो वो पचास हज़ार लाख अगले पचास हज़ार को फैला ही नहीं पाएंगे बीमारी। तो इसी को कहते हैं हर्ड इम्यूनिटी। मतलब किसी एक पॉपुलेशन में आधे से ज़्यादा जनता इम्यून हो तो उसी को हर्ड इम्यूनिटी कहते हैं। तो हर्ड इम्यूनिटी आएगी कहाँ से? हर्ड इम्यूनिटी को herd effect, community immunity, social immunity भी कहा जाता है। ये इनडायरेक्ट प्रोटेक्शन है किसी इन्फेक्टिशियस मतलब किसी फैलने वाले डिजीज़ से। अब ऐसा कैसे हो सकता है कि उस पर्टिकुलर पॉपुलेशन को हम बचपन से ही वैक्सीनेट करें? होता है ना भारत में भी बीसीजी के टीके लगते हैं, पाँच साल होने पर भी टीके लगते हैं बच्चों को, ताकि वह फ्यूचर में कोई बीमारी आए तो उसे लगे ना, और बीमारी ना लगेगी तो वो किसी दूसरे को ना फैलाएगा, तो उसी को कहते हैं हर्ड इम्यूनिटी। ओके, ग्रीनलैंड आइस में पहली बार ऐसा हुआ कि बहुत ज़्यादा बारिश आई, तो डायरेक्टली ये वार्निंग है कि यार क्लाइमेट चेंज बहुत तेज़ी से हो रहा है। न्यूक्लियर फ्यूजन एनर्जी के बारे में बताया गया है कि ये 1.3 मेगा जूल के बराबर होगी, बट मैं यहाँ पर पूरी बात करूँगा न्यूक्लियर रिएक्टर की। न्यूक्लियर रिएक्शन बहुत सिंपल है। न्यूक्लियर रिएक्शन एक प्रोसेस है जिसमें दो न्यूक्लियाई या एक न्यूक्लियस या एक्सटर्नल सब एटॉमिक पार्टिकल कोलाइड होते हैं और एक से ज़्यादा न्यूक्लियस बनाते हैं। ओके, अब न्यूक्लियर ये दो टाइप के होते हैं जिसमें एक न्यूक्लियस टूटता है दो में और जिसमें दो न्यूक्लियस बनते हैं एक में, तो दो टाइप के हैं, ये फ्यूज़न कहलाता है, ये फ्यूज़न कहलाता है। तो न्यूक्लियर फ्यूज़न क्या है, इसमें एक nucleus split into two daughter nuclei और इसमें जैसे ही ये ब्रेक होते हैं तो बहुत ज़्यादा एनर्जी इसमें रिलीज हो जाती है, right. Currently all commercial nuclear reactor nuclear fission के बेसिस पे ही है। ये चीज़ याद रखना, जो अभी न्यूक्लियर रिएक्टर बनाए जा रहे हैं ना, कंट्रोल्ड न्यूक्लियर रिएक्टर, वो न्यूक्लियर फ्यूजन के बेसिस पर बनाए जा रहे हैं। एक चीज़ ये याद रख लेना कि जो इलेक्ट्रिसिटी बनती है न्यूक्लियर फ्यूजन के बेसिस पर बनाई जा रही है। Okay, nuclear fusion, nuclear fusion defined as the combining of दो, इसमें न्यूक्लियर मिलके एक बनता है, ऊपर वाले फ्यूजन में तो एक टूट के दो बनते हैं। तो nuclear fusion reaction source of energy, sun और स्टार्स में भी न्यूक्लियर फ्यूजन की तरह काम होता है, हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट होता है। ओके, और हाइड्रोजन बॉम्ब भी इसी के बेसिस पर बनाया जाता है। नाउ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन से एक हम कर लेते हैं, are oil bonds to blame for high fuel prices. हुआ क्या था, ऑयल बॉन्ड क्या होते हैं? देखिए, वर्ष था 2005-2010, गवर्नमेंट ने बॉन्ड इशू किए थे 1.4 लाख करोड़ रुपए के, जिसको Indian Oil Corporation, Hindustan Petroleum Corporation, Bharat Petroleum Corporation को दिया जाता था। मतलब ये एक तरह से एक कागज़ होगा जो इन कंपनीज को दिया जाएगा जिस पे सब्सिडी होगी, यानी कि आपको पर्टिकुलर आप हज़ार रुपये का बेच रहे हो तो आपको जो है सौ रुपये माफ़ होंगे या सौ रुपये रिफाइनिंग में आपको मदद मिल जाएगी। तो इसके चलते हुए सरकार क्या करती थी, हमको भी कम दाम में देती थी। ये जो कंपनीज़ हैं जैसे Indian Oil Corporation, Hindustan Petroleum, Bharat Petroleum Corporation, ये कहती थी कि सरकार हमें ये बॉन्ड दे रही हैं, हमें सब्सिडी दे रही हैं, तो हम भी बैक एंड में क्या करते हैं, लोगों को सस्ते दामों में पेट्रोल और डीजल देते हैं। तो अभी यहाँ पर वही बात की जा रही है कि जो ऑयल बॉन्ड नहीं थे इसलिए हाई प्राइसेस हैं क्या, और यूपीए जो कांग्रेस सरकार ऑयल बॉन्ड लेके आई वो ऐसा ही करे। तो अभी सरकार सोच विचार कर रही है कि ऑयल बॉन्ड को लाया जा सकता है या नहीं। तो टोटल हमने आर्टिकल पूरे कर लिए हैं, पूरे जितने भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं न्यूज़पेपर में वो हमने डिस्कस कर लिया है। नाउ कुछ कमेंट हैं, sir please upload all the chapter of Indian polity. Yes, Indian polity. Happy Rakshabandhan sir, Rakshabandhan. Okay, have a nice day, happy Rakshabandhan to all, thank you, have a nice day.